मेडिसिन और हेल्थ से संबंधित जानकारी के लिए सब्सक्राइब करें MirzaAsfak के चैनल को और बेल आइकन दबाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए।
नमस्कार, आदाब, मैं आपका दोस्त Pharmacist अशफाक स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो आप सभी के लिए बहुत खास होने वाली है। इसमें जानेंगे OTC drugs यानी ओवर the counter drugs के बारे में, जिसे बिना doctor के प्रिस्क्रिप्शन से भी मेडिकल स्टोर से ले सकते हैं। ये दवाइयाँ इंडिया में सबसे ज़्यादा बिकने वाली दवाइयों में से एक है। जो हमारी लिस्ट में पहली दवा है वह है Glycodin. ये बहुत ही पॉपुलर ब्रांड है जिसे ड्राई कफ यानी सूखी खांसी के लिए यूज़ किया जाता है। इसके कंपोजिशन की बात करें तो इसमें डेक्स्ट्रोमेथार्फन, मिथॉल, टर्पिन हाइड्रेट मिले होते हैं। ये ब्रांड किसी भी मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल जाती है। यह ड्राई कफ के लिए बहुत अच्छी सिरप होती है। दूसरी जो ब्रांड दवा है वह है I-pill. ये एक कंट्रासेप्टिव पिल यानी गर्भ निरोधक गोली है जिसमें लीवोनॉर्जेस्ट्रॉल पाया जाता है। इसे असुरक्षित संबंध के 24 से 72 घंटे के अंदर यूज़ की जाती है as an emergency contraceptive pill के तौर पर। यह ओटीसी दवा होने के कारण doctor के बिना प्रिस्क्रिप्शन से ही मिल जाती है, इसलिए इसकी टीवी पर भी ऐड दिखाया जाता है। नेक्स्ट जो तीसरा ब्रांड है वह है Eno. Eno भी आसानी से किसी भी मेडिकल स्टोर पर मिल जाती है। इसमें दो चीज़ें पाई जाती है, स्वारजिक्सरा और नींबू कैमलम। ये Eno एसिडिटी में यूज़ की जाती है। एसिडिटी में गैस बनता है, खट्टी डकारें आती हैं और पेट भारी भारी लगता है, तो Eno का यूज इंस्टेंट रिलीफ के लिए किया जाता है। इसके सैकेट को पानी में घोलकर पिया जाता है। इसके बाद जो ओटीसी दवा है वह है Dulcolex. ये भी काफ़ी पॉपुलर ब्रांड है जो किसी भी मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल जाती है। इसमें बीसाकोडाइल पाया जाता है। बीसाकोडाइल कॉन्स्टिपेशन यानी कब्ज में यूज़ किया जाता है। यदि किसी को कब्ज की समस्या हो तो इसे यूज़ करने पर कब्ज ठीक हो जाता है। अगला जो ब्रांड है वह है Disprin. Disprin के बारे में आप सभी ज़रूर जानते होंगे क्योंकि यह भी काफ़ी पॉपुलर ब्रांड है। इसमें एस्प्रिन होता है जिसका chemical name acetyl salicylic acid होता है। Disprin का यूज सिर दर्द के लिए सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है। इसके अलावे दांत दर्द, मांसपेशियों में दर्द और बुखार के लिए भी यूज़ किया जाता है। इसका यूज ब्लड को पतला करने के लिए भी किया जाता है। इसके बाद जो अगला ब्रांड है वह है Saridon. ये भी काफ़ी पॉपुलर ब्रांड है। इसमें तीन चीज़ कंपोजिशन के रूप में रहती है, पैरासीटामोल, प्रोपाइल फेनाजोन और कैफीन।
Saridon का यूज सिर दर्द में और बदन दर्द में किया जाता है। ये भी बिना डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन से किसी भी मेडिकल स्टोर पर से मिल जाती है। नेक्स्ट जो ब्रांड है वह है Zandu bam. ये भी काफ़ी पॉपुलर ब्रांड है। इसका भी एडवर्टाइजमेंट टेलीविज़न पर दिखता है क्योंकि ये भी डॉक्टर के बिना प्रिस्क्रिप्शन के मिलती है। इसमें मेंथॉल और ऑयल ऑफ गोल्थेरिया मिला रहता है। ये दोनों ही आयुर्वेदिक मेडिसिन है और इसका यूज हेडेक और बॉडी एक यानी सिर दर्द और बदन दर्द में किया जाता है। नेक्स्ट है Moov. Moov के बारे में भी आप सभी जानते होंगे। इसमें कई तरह के ऑयल्स पाए जाते हैं जैसे turpentine oil, Nilgiri oil, winter green oil और मिंट। इसका यूज मांसपेशियों में होने वाले दर्द में किया जाता है। इसके बाद जो ब्रांड है वह है Gelusil. यह भी काफ़ी पॉपुलर ब्रांड नेम है। इसमें हाइड्रोक्साइड पाए जाते हैं। इसमें एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड और डाईमेथिकॉन मिले रहते हैं। ये सभी एंटासिड के रूप में यूज़ किए जाते हैं। अगर किसी व्यक्ति को बहुत ज़्यादा गैस बनती हो या एसिडिटी होती हो तो Gelusil सिरप दिया जाता है। नेक्स्ट है Crocin. इसका भी आपने ज़रूर नाम सुना होगा। Crocin में कैफीन और पैरासीटामोल मिले रहते हैं। कैफीन पैरासीटामोल के इफेक्ट को बढ़ा देता है। यह एक एनाल्जेसिक यानी कि पेन किलर और एंटीपायरेटिक मतलब बुखार को कम करने के लिए दी जाती है और यह आसानी से किसी भी मेडिकल स्टोर पर मिल जाती है। इसके बाद जो है वह है Itchguard. Itchguard ऑइंटमेंट फॉर्म में आपको आसानी से मिल जाती है और इसमें टर्बिनाफिन मिला रहता है जो फंगल इन्फेक्शन जैसे दाद, खाद, खुजली के लिए यूज़ की जाती है। ये भी एक OTC drug है जो आसानी से किसी भी मेडिकल स्टोर पर मिल जाती है। ये थी जानकारी OTC drug के बारे में। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें। धन्यवाद।